अगर हम बात करें तो ये 20 भाषाएं हैं, इन 20 भाषाओं में से आप कोई भी दो भाषा चुन सकते हैं, आपका पूरा पूरा अधिकार है। ये 20 लैंग्वेजेस हैं जो CTET ऑफर करता है। इन 20 लैंग्वेजेस में से कोई भी दो लैंग्वेज, अगर आप मेरी रिकमेंडेशन पूछेंगे आपके कई सारे नंबर बढ़ जाएंगे। आप लैंग्वेज 1 हिंदी लीजिए और लैंग्वेज 2 को इंग्लिश लीजिए। ये बात मैं बहुत लंबे तरीके से भी कह सकती हूँ, बट सबसे आसान तरीका जो है, अगर आप इंग्लिश मीडियम से भी आपने पढ़ाई की है तब भी आप कोशिश करिए कि लैंग्वेज 1 आप हिंदी ही लें। उसका एक रीजन है, हिंदी में जो पोइट्री या पद्य वाले एक पैराग्राफ जरूर आता है, बेसिकली दो पैराग्राफ आ जाते हैं आपके लैंग्वेज 1 जो आप लेते हैं, इतना ही अंतर है। पेडागॉजी दोनों की सेम रहती है, लेकिन जो पैराग्राफ है वो थोड़ा सा मुश्किल होता है लैंग्वेज 1 का। लेकिन अगर आप हिंदी ले रहे हैं लैंग्वेज 1 तो इसका मुश्किल आपको लग ही नहीं सकता, क्योंकि कविता होगी, छोटी सी होगी, 8-10 लाइन की मुश्किल से। लेकिन इंग्लिश में अगर आपने लैंग्वेज 1 ले लिया और पोइट्री आपके सामने आएगी, आपके सर में थोड़ा सा दर्द हो जाएगा, क्योंकि पोइट्री मैंने लिटरेचर में ग्रेजुएशन की हुई है, बट मेरे भी सर में दर्द हो जाता है उसको अगर देखा जाए तो उसके पैसेज को, क्योंकि पोइट्री वाले पैसेज वो टेक्निकल लैंग्वेज है, वो अपने आप में अलग लैंग्वेज है, तो उसमें आपको दिक्कत होगी, पैसेज में नंबर कटेंगे अगर आप इंग्लिश लैंग्वेज 1 ले रहे हैं। ये बात बहुत ही ट्राइड एंड टेस्टेड है, मर्जी आपकी है, लेकिन ट्राइड एंड टेस्टेड बात है। जो लोग लैंग्वेज 1 इंग्लिश लेते हैं नंबर कटते हैं, चाहे आप इंग्लिश मीडियम से ही क्यों ना पढ़े हो। लैंग्वेज 2 आप इंग्लिश लेंगे तो उसका फायदा ये है कि दोनों पैसेज आपके वो वाले आते हैं, प्रोज वाले, सॉरी हाँ प्रोज वाले आते हैं, मतलब पोइट्री नहीं पूछी जाती आपसे, तो वो कहानी टाइप होगा, उसमें से तो आप पैसेज सॉल्व करना इजी रहता है। मान लीजिए कोई डेट दी हुई है, कोई कहानी है, तो उसमें से तो आप क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, क्योंकि लैंग्वेज में जो 30 नंबर की लैंग्वेज है उसमें से 15 नंबर के आपके दो पैसेज आते हैं, एक 8 नंबर का पैसेज, एक 7 नंबर का पैसेज, या एक 9 नंबर का पैसेज और दूसरा 6 नंबर का पैसेज। बाकी बची 15 नंबर की पेडागॉजी। 8 टॉपिक्स हैं, सारे मैंने कराए भी हुए हैं, नोट्स में भी मिल जाएगा, आप बैच में भी आप पढ़ लेंगे। तो पेडागॉजी तो कोई बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन ये 15 नंबर में लोग नंबर कटवा करके आते हैं। तो जरूरी है कि आप लैंग्वेज 1 अगर ले रहे हैं तो हिंदी ले लें, ये आप खुद को बाद में धन्यवाद कहेंगे, मुझे भी कहेंगे। और लैंग्वेज 2 इंग्लिश रखिए, या फिर इनके अलावा कोई भी लैंग्वेज है तो आप अपनी मर्जी से चूज कर सकते हैं। किसी भी लैंग्वेज को आप लैंग्वेज 1 या लैंग्वेज 2 ले सकते हैं, ये आपके हाथ में है टोटली, ठीक।